समीर वान खेड़े एक ऐसा इमंदार आयर सफी सर जिसने अपनी जान की बाजी लगा कर बालीूट के किंखां कहे जाने वाले सारू खान के चरसी बेटे आर्यन खान को जेल की हवा खिलाई जिसने सुसांद सिंग के सुसाइड के बाद उनकी गल्फरेन रिया चक्रवर्ती को तथा उनके भाई शौरफ चक्रवर्ती को हिरासत मिली है शमीर वान खेड़े का जन्म 14 दिसंबर 1929 को सपनों के सहर कहे जाने वाले मुंबई में एक दलीत मराठी परिवार में हुआ था वर्ष 2019 में उन्हें NCV मतलब नार्कोटिक कंट्र ब्यूरो का जोनल डारेक्टर बने आ गया जिसके बाद उन्हों ने एक साथ कई जगों पर छापे मारी किया और 1700 कलोर रुपए का ड्रक्स चप्त किया जिसमें कई बड़ी हस्तियों से भी पूछताथ की गई जिसमें अनुराग मिसरा और बिबे को बराये नाम सामील है इसके बाद वर्ष 2020 में कपील सर्मा के मसहूर केमेडियन कहे जाने वाली भारती सिंग तथा उनके पती को ड्रक्स मामले में गिर्फतार करके उनको जेल भेजने का जिनको सरे प्राप्त है ओ समीर वान खेड़े है आज जहां पूरे देश में शमीर वान खेड़े की वह वही और बड़ाई हो रही है तो वहीं दुसरे तरफ जो एंसेपी कांग्रेश को जो नेता है नवाब मलिक उन पर आरूप लगा रहे हैं कि लगडाउन में जहां सारे अभिनेता मालदीव घुमने के लिए गय थे तो वहीं दुसरी तरफ जो शमीर वान खेड़े हैं वो भी उनके लिए गय थे पैसा वो सुनने के लिए मालदीव या रूप लगा रहा हैं कि जहां एक तरफ हो गय थे घुमने के लिए मालदीव तो ये भी गये थे माल दी घुमने के लिए और उनसे पैसा उस्वनने के लिए कि आप में पैसा दीजेगा आप तो को ड्रक्स मावले में आपको गिरफतार नहीं करूंगा तो इसी साब से नसीपी नेता मा मलिक को मेरा जबाब ये रहेगा कि क्या मलिक जी अगर सारुख खा खाते नहीं ना तो जितने सारे दर्शक लोग देख रहें आम जनता देख रहें इस वीडियो को आज हम लोगों का ये दैट्व है कि शमीरवान खेड़े जैसे इमंदार ऑफिसर के साथ खड़े होने की जरूरत है और उनके साथ देने की जरूरत है चाहें मंत्री का नेता हो मंत्री का बेटा हो या चाहें किसी भी अभीनेता का बेटा क्यों नहों उसे अगर कोई गलती किया है तो उसे सजा कानून रूप से मिलनी चाहिए लेकिने तब ही संबह हो है जब हमारे साथ शमीरवान खेड़े जैसे इमंदार ऑफिसर सोंगे वैसे अगर आप इनके सम कर दो कर दो एदोड़े एंवारे साथ शार्स प्राद से एंड़ों दोरिया थाजिया सोंगर कि जी सोमीर बालती कि अचर्णाव है तो कि अच्छे एंवारे से लाग सिर्ग कि अगर हो हो ड्तली कि सम अपड़ों रख सुर्या